हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ मेथी मटर मलाई करी। सर्दी के मौसम में हरा मटर और मेथी आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। इससे मिलाकर बनने वाली यह सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी होती है। यह उत्तर भारत की प्रसिद्ध सब्ज़ी में से एक है। आप इसे ज़रूर बनाइए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं स्वाति स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर, जहाँ आज हम बनाएँगे मेथी मटर मलाई करी।
ढाई सौ ग्राम मेथी जिसे साफ करके अच्छे से धो लिया है और इसे बारीक काट लिया है। एक कप हरा मटर, दो मीडियम साइज़ टमाटर कटे हुए, आधा कप क्रीम। आप चाहें तो क्रीम की जगह घर की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। 10 से 12 काजू, एक इंच अदरक, तीन हरी मिर्च कटी हुई, एक चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चुटकी हींग, आधा चम्मच जीरा, एक इंच दालचीनी, दो हरी इलायची, चार से पाँच काली मिर्च, चार लौंग और पकाने के लिए दो चम्मच सरसों का तेल। एक बर्तन में एक गिलास पानी डालेंगे। अब उसमें डालेंगे मटर और बारीक कटी हुई मेथी। अब इसे उबलने देंगे। गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। जब तक इसमें उबाल आएगा तब तक हम टमाटर पीस लेंगे। एक जार में टमाटर डालेंगे, कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च और काजू। अब इसे पीसकर इसका पेस्ट बना लेंगे। टमाटर पीस लिया है, उबाल आ गया है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर ढक करके पाँच मिनट और पकाएँगे। देखिए मटर अच्छे से उबल गया है। यह देखिए, अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे जीरा, साबुत मसाले जिसे हमने कूट लिया था, हींग। मसाले चटक गए हैं। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, नमक, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर। मसाले को अच्छे से भून लेंगे। अब मसाला भून गया है। अब हम इसमें डालेंगे पिसे हुए टमाटर।
और इसे भी भून लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। मसाला भुन गया है। देखिए इसमें से तेल भी छूटने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे क्रीम। इसे मिलाकर दो मिनट और भूनेंगे। मसाला अच्छे से भुन गया है। देखिए इसमें तेल भी छूटने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए मेथी और मटर। इसे अच्छे से मिला लेंगे। मेथी मटर को अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा गिलास पानी। पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखेंगे। आपको सब्ज़ी जितनी गाढ़ी या पतली चाहिए, आप उस हिसाब से उसमें पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। सब्ज़ी में उबाल आ गई है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे ढककर दो मिनट और पकाएँगे। सब्ज़ी बन गई है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे।
मेथी मटर मलाई तैयार है। इसे आप रोटी, नान या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। यह बहुत टेस्टी होता है। आपको वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए। इस वीडियो को अगर आप फेसबुक पेज पर देखते हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए। Thank you.